Welcome to my YouTube channel. तो हमें आज फिर से एक नए केक के डिज़ाइन के साथ, और ये वाला जो केक स्पॉन्ज है ना, ये मैंने 350 ग्राम से बना लिया था और ये टोटल वन केजी से थोड़ा सा ऊपर होने वाला था। और इसकी जो हाइट है केक की, ये थोड़ी सी मुझे करनी थी और इसे बिल्कुल फ्लैट नहीं बनाना था, तो इसीलिए जो है ना इसे मैंने सिक्स इंच वाले केक मोल्ड पे बिल्कुल बेक कर लिया था अच्छे से। और ये काफ़ी ज़्यादा अच्छे से एकदम बेक भी हो गया था देखिए, क्योंकि इसे मुझे ना बिल्कुल फ्लैट नहीं करना था, इसकी जो हाइट है वो थोड़ी सी बड़ी करनी थी एंड जो इसका साइज़ है ना वो थोड़ा सा मतलब छोटा करना था ताकि थोड़ा सा टॉल शेप में लगे, तो बहुत ज़्यादा भी टॉल नहीं करना था, इसीलिए मैंने जो था ना बिल्कुल सिक्स इंच वाला ही केक मोल्ड यूज़ किया। और इसकी जो है कटिंग कर लेंगे तो इसकी जो है ना मैं पतली स्लाइसेस करूँगी और इसकी मैं फोर लेयर्स में बिल्कुल अच्छे से कटिंग करूँगी। अगर मुझे लगेगा कि एक्स्ट्रा थोड़ी सी और अगर इसकी लेयर कट हो जाएगी तो ठीक है, नहीं तो मैं इसे सिर्फ फोर लेयर्स में ही कट करूँगी। तो यहाँ पे पहली वाली जो लेयर थी इसे मैंने कट कर लिया था। और आज वाला जो ये केक बनने वाला है ना फ्रेंड्स, ये couple केक बनने वाला है एंड ये रसमलाई फ्लेवर में बनने वाला है। तो इसके लिए जो ना आज मैं केक को बिल्कुल अच्छे से सोक करूँगी ताकि इसमें जो फ्लेवर है रसमलाई का वो भी बिल्कुल अच्छे से आए, जो इसकी केक की ब्रेड है इसमें। नॉर्मली जो है ना मैं कभी भी शुगर सिरप का इस्तेमाल नहीं करती हूँ, क्योंकि केक जो है ना ऑलरेडी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है और ज़्यादा शुगर सिरप लगाने से मुझे लगता है बहुत ज़्यादा सॉगी हो जाता है। और मैं जितने भी मेरे कस्टमर मैं सबको जो है ना कभी भी केक ऐसे बना के देती हूँ तो मुझे कभी भी कंप्लेन नहीं आई कि मैम केक जो है काफ़ी ड्राई हो गया है। कभी अगर ऐसा हो गया मेरे से कि जैसे विंटर है या फिर केक जो है ना मुझे थोड़ा सा अगर ओवर कुकड हो गया है तो मुझे लगेगा कि अगर ब्रेड जो है ना काफ़ी ज़्यादा थोड़ी सी थोड़ी सी हार्ड हो गई है तो मैं शुगर सिरप का इस्तेमाल मैंने बहुत कम किया है, अदरवाइज़ मैं नहीं करती हूँ। क्योंकि क्रीम जब हम लगाते हैं ना तो क्रीम में भी एक अपना मॉइस्चर होता है बिल्कुल, जिसकी वजह से ब्रेड जो है ना ऑलरेडी सॉफ्ट हो जाती है। एंड ब्रेड जब आपकी ऑलरेडी सॉफ्ट बेक होती है तो आपको ज़रूरत नहीं है बिल्कुल भी जो है ना शुगर सिरप इस्तेमाल करने का। लेकिन ये rasmalai cake है तो इस पर जो है ना जो रसमलाई का जूस है वो हम इस पर बिल्कुल थोड़ा सा और टेस्ट को इन्हेंस करने के लिए यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो बड़े साइज़ की रसमलाई थी तो ये मैंने ले ली थी। जो मिठाई की दुकान है ना यहाँ पर हमें बिल्कुल ईजिली अवेलेबल है, आप ख़रीद सकते हो। अगर घर में भी अगर आप चाहते हो कि हम बना सकते हैं तो आप घर पे भी बना सकते हो जिन्हें आता है। लेकिन जैसे ये सिर्फ छोटे-छोटे जैसे ये ऑर्डर हुए तो इसमें सिर्फ हार्डली एक दो रसमलाई तीन रसमलाई हमें बिल्कुल लगती है ज़रूरत। तो आप जो है ना बिल्कुल भी इतनी मेहनत ना करें, दुकान से बिल्कुल ख़रीद लें। तो अच्छी वाली दुकान से अच्छी क्वालिटी की ख़रीदें, क्वालिटी का भी बहुत फ़र्क आता है बहुत सारी मिठाइयों में, तो आप क्वालिटी देख कर ही बिल्कुल करें ताकि खाने में बिल्कुल अच्छा लगे। तो इस तरीके से ब्रेड को मैंने बिल्कुल अच्छे से देखिए सोक कर लिया था। तो मैंने शुगर सिरप के साथ नहीं किया, जो रसमलाई का जूस होता है उसके साथ ही इसे सोक कर लिया। और केक भी जो है ना फ्रेंड्स काफ़ी ईजी बनने वाला है। जो बिगनर्स हैं, अभी वैलेंटाइन वीक आने वाला है तो वैलेंटाइन में आप ये वाला जो केक है ना बिल्कुल अपने कस्टमर को दिखा सकते हो एज अ रेफरेंस पिक्चर की, वो भी चाहें तो बना सकते हैं। और उस पर जो मैंने स्टिकर लगाए ना ये वाले केक पे जो मैं आपको दिखाऊंगी, तो वो भी बहुत ईजिली आपको किसी भी शॉप पे भी मिल जाएंगे। अगर नहीं भी मिलते हैं तो आप किसी भी कंप्यूटर की जो शॉप होती है जहाँ से प्रिंटिंग होती है ना, आप वहाँ से ये बिल्कुल जो है ना प्रिंट करवा सकते हो। सिर्फ पंद्रह बीस रुपये मिल लगते हैं आपको इस चीज़ को बिल्कुल प्रिंट करवाने में। आप करवा के इसे कट आउट करके बिल्कुल अच्छे से केक पे लगा सकते हो। और बाकी की जो डेकोरेशन है काफ़ी इजी है, तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगी, बिल्कुल स्किप किए बिना आप एंड तक देखें वीडियो को, काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है आज की वीडियो। तो इस तरीके से मैंने थोड़े थोड़े से बस रसमलाई के कुछ मैंने पीसेस जो थे ना वो बिल्कुल स्लाइस के ऊपर रख दिए, जब हमने क्रीम को बिल्कुल अच्छे से क्रम कोट कर लिया था। और यहाँ पर भी कस्टमर का कुछ ऐसा नहीं था कि हमें क्रीम ज़्यादा चाहिए या कम चाहिए, तो यहाँ पर क्रीम जो है ना वो भी हम लगा लेंगे बिल्कुल अच्छे से। तो ऐसे ही है जो ना बिल्कुल सारी जितनी भी लेयरिंग है ना वो हम सारी की सारी करते जाएंगे, ताकि जो रसमलाई का ये वाला फ्लेवर है ये भी बिल्कुल अच्छे से बैलेंस हो जाए। और रसमलाई के इस तरीके से ही सारे पीसेस जो है ना थोड़े थोड़े करके मैं बिल्कुल लगाती जाऊँगी। और साथ में यहाँ पर फिर से मैंने देखे जो प्रोसेस है ना उसे रिपीट ही करना है आपको, जब तक जो लेयर्स है वो कंप्लीट नहीं हो जाती है इसी तरीके से। और जितना भी ये जूस है ना ये सारा ही हमें बिल्कुल लगा देना है अच्छे से। लगाने के बाद जो प्रोसेस है उसे हमें वैसे ही रिपीट करना है जब तक जितनी भी लेयरिंग है ना ये पूरी कंप्लीट नहीं हो जाती है। तो फ्रेंड्स जो मेरे चैनल पे बिल्कुल नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें और ढेर सारा प्यार दें। सच में आपके बहुत अच्छे कमेंट्स आ रहे हैं और इतना आप अप्रिशिएट कर रहे हो मेरे सारे जितने भी केक है, सभी केक है, सबको आप इतना मतलब प्यार दे रहे हो, इतने आइडियाज़ को। और ऐसे ही नए आइडियाज़ देखने के लिए जो मैं नए नए अपने इसमें केक में बनाती हूँ, जो मुझे कस्टमर देते हैं और किस तरीके से मैं उन्हें बना के रिप्रेजेंट करती हूँ नए आइडियाज़ के साथ, तो ये सारी चीज़ें देखने के लिए बिल्कुल जो है ना आप चैनल को सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है फ्रेंड्स। ऐसे ही सपोर्ट करते रहे, ढेर सारा प्यार दे और कमेंट्स के थ्रू जो है आपके क्वेरीज में जैसे रहती हैं, मेरी कोशिश रहेगी कि मैं सबके जो है ना क्लियर करूं और जो कुछ रहेगा वीडियोस में वो भी मैं आपको बता सकूं। और बहुत जल्दी मैं लाइव आऊँगी तो आप सबके जितने भी क्वेश्चंस रहेंगे ना सारी चीज़ों को लेके, बेकरी प्रोडक्ट्स को लेके और बाकी मटेरियल्स को लेके, तो आप जो है ना बिल्कुल वहाँ पे पूछ सकते हैं, अपने क्वेश्चंस जो हैं, डाउट्स हैं वो क्लियर कर सकते हैं। तो मैं जल्दी जो है ना बिल्कुल आऊँगी लाइव लेके आप सबके लिए, ताकि लाइव में भी मैं आपको कुछ सेशंस दे सकूं जो बिल्कुल फ्री रहेंगे आपके लिए। ऐसे भी आप वीडियोस के थ्रू फ्री देख सकते हो बिल्कुल, और ऐसे भी लाइव में भी देख सकोगे आप बिल्कुल। और मैं कहाँ से शॉपिंग करती हूँ, क्या हूँ, मैं जब वहाँ पे जाऊँगी तो वो भी वीडियो आपके साथ बिल्कुल शेयर करूँगी। तो इस तरीके से केक की जो लेयरिंग थी ये बिल्कुल हमने कर ली थी और अभी जो है ना बिल्कुल इसे क्रम कोट करेंगे, जैसे हम वाइट क्रीम के साथ करते हैं वैसे ही करेंगे। और यहाँ पर हमें जो थी ना क्रीम बिल्कुल वाइट ही लेनी थी, कुछ भी कलर मैं ऐड नहीं करूँगी क्योंकि वाइट के साथ ही इसका लुक बहुत ज़्यादा अच्छा आने वाला है। और जैसे मैंने कहा कि अभी वैलेंटाइन वीक चल रहा है तो वैलेंटाइन के लिए ये सारे केक्स बहुत ज़्यादा ही इंटरेस्टिंग रहते हैं और मेहनत आपको जो है ना काफ़ी कम पड़नी करनी पड़ती है ये सारे केक्स पे। तो आज वाला जो ये केक था ना ये बिल्कुल एनिवर्सरी पे था और ये वाला जो केक था, इसकी भी टोटल प्राइस मैंने कितनी ली, ये भी मैं आपको दिखाऊँगी कि जब आप फॉन्डेंट वर्क बहुत ज़्यादा करते हो केक पे तो आपको जो है ना प्राइस कितना चार्ज करना पड़ता है। और जब आप स्टिकर्स वाले यूज़ करते हो ना, केक ऐसे बनाते हो और जिसमें फॉन्डेंट वर्क कम रहता है तो आप जो है ना केक की प्राइस को थोड़ा सा कम करें, क्योंकि उसमें क्या है ना आपकी बजट भी हो जाती है, आपकी मेहनत के आपको पैसे भी मिलते हैं और कस्टमर को लगता भी नहीं है कि ज़्यादा आपने लिया है, क्योंकि उसमें जो काम होता है ना वो भी आप उसमें कम करते हो तो आपकी मेहनत भी कम लगती है, उसके हिसाब से बिल्कुल जो है ना आप प्राइस मेंशन करते हो। तो इस तरीके से साइड की जो एजेस थी इसे मैंने बिल्कुल अच्छे से स्क्रैपर की हेल्प से क्लीन कर लिया। थोड़ा बहुत मुझे जहाँ पे लगेगा कि क्लीन नहीं हुआ है वहाँ पर भी मैं बिल्कुल अच्छे से इसे कंप्लीट कर लूँगी। और ये जो एजेस थी ना इसे हमें थोड़ा सा करना था बिल्कुल अच्छे से क्लीन, क्योंकि यहाँ पे कुछ भी हम कवर नहीं करने वाले थे। जो टॉप सरफेस है उसे भी अच्छे से हम कर लेंगे, जो एकदम टॉप सरफेस उसे क्लीन। तो इसे भी मैंने बड़ी वाली पैलेट नाइफ़ के साथ ही किया था। तो इस तरीके से हम इसे भी बिल्कुल करेंगे। और ऊपर के जो डिज़ाइन है वो भी मैं स्वेल्स के ही बनाऊंगी, क्योंकि अभी स्वेल्स के डिज़ाइन ना फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा चल रहे हैं। और जो कोई भी देखता है ना केक को और अगर ऑर्डर करता है तो वो कहता है कि मैम जो स्वेल्स के डिज़ाइन आपने ऊपर बनाए या साइड पे बनाए वैसे ही हमें बना के दीजिएगा, क्योंकि उस पर जो है ना लुक थोड़ी अच्छी आई। क्योंकि जो पिक्चर वो देते हैं मुझे उस पर अगर डिज़ाइन नहीं भी होते स्विल्स के तो भी वो कहते हैं कि आप जो है ना बना के दें। तो इस तरीके से मैं जो है ना इसे बनाती हूँ। बिल्कुल देखें स्लोली मैंने इसे किया है, कुछ ज़्यादा मेहनत आपको नहीं करनी, प्रेशर आपको ज़्यादा नहीं देना है जब यही काम आप करते हो। यहाँ पर देखें मेरे पास ये स्टिकर था, काफ़ी खूबसूरत था और काफ़ी अच्छी साइज़ का था और क्वालिटी इसकी काफ़ी ज़्यादा अच्छी थी। तो इसे मैं फ्रंट पे पहले हम देख लेंगे फ्रंट साइड कौन सा करना है, उस पर हम इसे बिल्कुल अच्छे से लगा लेंगे और अच्छे से फिक्स करना है। केक को पहले मैंने फ्रिज में ठंडा कर लिया था अच्छे से एक घंटे तक, उसके बाद ही इसे मैंने निकाला और ऐसे स्टिकर मैंने लगा दिया इसे। और स्टिकर लगाने के बाद इसे अच्छे से जो है ना फिर से हम स्टिक करेंगे और उसके बाद जो है ना फिर से इसे हम जो है ना फ्रिज में रख देंगे ताकि ये बिल्कुल अच्छे से और थोड़ा ठंडा हो जाए। तब तक जो फॉन्डेंट वर्क है ना उसे कर लेंगे। तो फॉन्डेंट वर्क के लिए देखिए यहाँ पर जो है मैंने रेड कलर का फॉन्डेंट लेके उसे रोल कर लिया था। आपको पता है मैं कैसे फॉन्डेंट लेके रोल करती हूँ, तो वैसे ही मैंने कर लिया। और यहाँ पर लास्ट टाइम भी मैंने आपको दिखाया था कि मैंने बिल्कुल मार्क करने के लिए हार्ट्स जो बनाए थे लास्ट टाइम, उस पर भी ये एडिबल पेन का यूज़ किया था। तो सेम पेन है मेरे पास एडिबल ब्लैक कलर का, उसे मैं यूज़ कर रही हूँ। और जितने मुझे हार्ट्स चाहिए बिल्कुल बनाने के लिए उतने ही मैं यहाँ पे मार्क कर रही हूँ। और बाकी के जो है ना वो फिर से हम फॉन्डेंट को फोल्ड करेंगे, नीट कर लेंगे, फिर से रोल करके जो है ना फिर से हार्ट्स बना लेंगे। तो इस तरीके से जितने मुझे लगा कि छोटे बड़े जो बनाने चाहिए, जितना फॉन्डेंट पे बिल्कुल स्पेस बच गई थी उसके हिसाब से मैंने कर लिया।
साथ में मेरे पास ये डिटेलिंग नाइफ़ थी तो इसके साथ जो है ना इसे बिल्कुल अच्छे से कट कर लेंगे। जैसे मैं एक कट करूँगी ना, बाकी के सारे भी वैसे ही हम कट कर लेंगे। फिर से जैसे मैंने कहा फॉन्डेंट को रोल करके जितनी मुझे ज़रूरत होगी वैसे ही हम जो है ना हार्ट्स को बिल्कुल करते रहेंगे डिज़ाइन एंड कट करते रहेंगे। तो इस तरीके से देखिए काफ़ी ईजी था, हमें ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी और ये बिल्कुल परफेक्ट भी बन गया। और थोड़ी बहुत अगर हमें लगे कि शेप थोड़ी सी बिगड़ गई तो थोड़ा हमें अपने हाथ से भी करना पड़ेगा। तो यहाँ पे काफ़ी सारे थे, छोटी वाली टूथपिक थी और यहाँ पर जो मुझे बिल्कुल लगाने थे ना डबल वाले हार्ट्स को एक साथ करके वहाँ पे मैं ये टूथपिक का यूज़ करूँगी और दो हार्ट्स को एक साथ ही इस तरीके से स्टिक करूँगी। एक मैंने सेंटर में आपको लगा के इस तरीके से दिखाया और इसी को जो है ना मैं साइड लुक देने के लिए थोड़ा सा देखिए साइड पे कर दूँगी। तो इसे थोड़ा बिल्कुल अच्छे से आप स्टिक करें। पानी मैंने लिया था, ब्रश की हेल्प से पानी को लगा दिया था बिल्कुल अच्छे से और इस तरीके से इसे देखिए साइड पे मैंने कर दिया और थोड़ा सा हाथ से अच्छे से इसे प्रेस कर दें ताकि ये अच्छे से जो है ना स्टिक हो जाए इस तरीके से। ये एकदम स्टिक हो गई, इसे साइड पे रख देंगे। बाकी सारे मुझे जो है ना ऐसे पांच बनाने थे तो ये सारे के सारे मैं सेम प्रोसेस से बना लूँगी, पानी लगाते जाऊँगी। और जो ये स्टिक है हमारी वुडन वाली छोटी स्टिक है बिल्कुल टूथपिक वाली, इसे भी बिल्कुल ऐसे साइड पे लगाती जाऊंगी ताकि स्टिक भी हो जाए और कहीं पर भी अपनी जगह से ना हिले। तो सारे के सारे जो है ना इसी तरीके से मैं करती जाऊंगी। ये देखें, तो अगर आपको लगे कि पानी जैसे अगर ऊपर भी लग गया है तो आप थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर लेके ऊपर से डस्ट कर लें, बिल्कुल जो चिपचिपाहट है ना वो निकल जाएगी। और इस तरीके से जो आप सारे के सारे बना लेंगे। तो देखिए आप कुछ कुछ की शेप जो है थोड़ी ऊपर नीचे भी, तो हाथ से मैं थोड़ी सी शेप दे दूंगी। और ऐसे आपको ना कोई ज़रूरी नहीं कि पूरी शेप एकदम बिल्कुल परफेक्ट करनी है, लुक आपकी एकदम सही आनी चाहिए। कहीं पर भी फॉन्डेंट में कोई भी जो है ना लम्स नहीं होने चाहिए, फॉन्डेंट बिल्कुल अच्छे से नीट होना चाहिए ताकि वो बिल्कुल क्लीन दिखे। तो इस तरीके से सारे के सारे मैं बना लूँगी। और आप चाहो तो ये ऐसे बड़े वाले अपने हाथ से बना के कट कर सकते हो और साइड पे लगाने के लिए जो है ना छोटा जो फॉन्डेंट वाला टूल आता है ना हार्ट शेप का, उससे भी कट कर सकते हो। और इसे जो है ना केक पे डेकोरेट करेंगे। तो देखिए केक जो है फ्रिज से मैंने ठंडा होके निकाल दिया था। इस तरीके से इसकी फ्रंट वाली लुक थी। साइड्स पे जो है ना हार्ट्स हम इस तरीके से लगा देंगे, ज़्यादा नहीं लगाने, कहीं कहीं पर थोड़े थोड़े लगाने हैं। और ज़्यादा भी यहाँ पे हार्ट की ऐसी डेकोरेशन नहीं थी कि पूरा केक जो है ना हार्ट से एकदम फॉन्डेंट से बना के हम पूरा कवर कर दें। बस एलिगेंट लुक देना था, बहुत सुंदर इसका लुक देना था ताकि कस्टमर को भी पसंद आए और जैसी उन्होंने पिक्चर दी थी उनसे उनको ज़्यादा अच्छा मिले। तो इसीलिए जो है ना मैंने इस तरीके से इसे किया। और सारी लुक जो है ना मैं थोड़ी फ्रंट साइड पे ज़्यादा लुक को थोड़ा अट्रैक्टिव करना है। तो साइड की एजेस देखिए कितनी अच्छे से क्लीन है, बोर्ड भी क्लीन कर लिया था मैंने, जो टॉप सरफेस है उस पर डिज़ाइन देखे स्विल्स के जो मैंने बनाए, काफ़ी परफेक्ट लग रहे हैं, काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। तो इस तरीके से आप भी करें। और जैसा मैंने आपको बहुत बार ये डिज़ाइन दिखाया है स्विल्स का और ये भी दिखाया है कि कैसे आपको करना है, आप ज़रूर करें उस टेक्निक के साथ और स्लोली करें, आपको जो रिज़ल्ट है ना काफ़ी अच्छे मिलेंगे। और जैसा मैंने बहुत बार ये भी बताया कि अगर आप की जो क्लीनिंग है बिल्कुल अच्छे से एजेस या टॉप सरफेस पे क्रीम के साथ नहीं होती है तो आप कैसे डिज़ाइंस बनाएँ ताकि वो एरिया जो है वो भी बिल्कुल अच्छे से कवर हो जाए। क्योंकि मैं भी जब बनाती हूँ ना तो कुछ पार्ट जो मुझे पता होता है कि हाइड करना है तो उसे मैं ज़्यादा क्लीन नहीं करती हूँ, तो वो भी मैंने आपको दिखाया है। तो इस तरीके से आप ये वाला केक ज़रूर बनाएं और कस्टमर को दें, आपको बहुत अप्रिसिएशन मिलेगी और काफ़ी इजी है। ऐसा ये सेम जो है ना आप स्टिकर बना के इसे भी प्रिंट करवा सकते हो और केक पे लगा सकते हो। तो ये देखिए, ये जो हार्ट्स है ना जिस पे हमने स्टिक लगा ली थी बिल्कुल ये वही वाली है और इसे जो है ना हम बिल्कुल फ्रंट पे लगाएंगे, ऊपर जो टॉप वाली सरफेस है ना वहाँ पे लगाएंगे इसे। तो यहाँ पे मैंने देख लिया कि इसे कहाँ से स्टार्ट करूँ, या फ्रंट से या बैक से। तो इसे मैं बैक से स्टार्ट करूँगी। बैक से स्टार्ट करते हुए इसे हम एकदम सामने तक लेके जाएंगे। इस तरीके से एक एक करके इसे मैं सेंटर पे बिल्कुल लगाती जाऊँगी। और कहीं पर भी हमें कुछ भी नाम नहीं लिखना था, कस्टमर ने हमें कहा था कि आप कोई भी नाम ना लिखें, कुछ भी कस्टमाइज़ ना करें नाम का, सिर्फ एनिवर्सरी का जो टैग आपको सही लगेगा। ऐसा नहीं कि उन्होंने सिलेक्ट किया था, बहुत सारे कस्टमर होते हैं जो सिलेक्ट भी करवा लेते हैं कि हमें बर्थडे का ये टैग चाहिए या एनिवर्सरी का ये टैग चाहिए। तो मैंने इनसे भी पूछ लिया था, इन्होंने कहा कि नहीं, आपको जो सही लगेगा केक के हिसाब से, जैसा आप कस्टमाइज़ करोगे आप उसके हिसाब से ही जो है ना हमें लगा के दे देना एनिवर्सरी का टैग। तो ये देखें ऊपर वाला जो फ्रंट वाला पोर्शन था ये बिल्कुल कंप्लीट हो गया। और यहाँ पर ये एनिवर्सरी का मेरे पास कॉइन वाला था ये टैग, और इसे जो है ना इसे भी हम लगा देंगे। इसकी काफ़ी शाइनिंग लुक आती है, देखिए ऊपर से ये प्लास्टिक मैंने हटा दिया था तो काफ़ी अच्छा लगता है लुक। और ये मैंने जितनी बार भी बहुत केक पहले भी बनाए, जब मैं यूट्यूब में नहीं थी तो भी मैंने ये वाले जो टैग थे ना बर्थडे के या एनिवर्सरी के बहुत लोगों को दिए, काफ़ी ट्रेंडिंग में थे। तो इस तरीके से केक जो है हमारा बिल्कुल फिनिश हो गया था। और ये वाला जो केक था ये मैंने 650 का दिया था बिल्कुल। और केक जो है कस्टमर खुद आए थे लेने के लिए, मुझे डिलीवर नहीं करना पड़ा, इसलिए मैंने 650 का ये केक दिया था जो सफिशिएंट था केक के डिज़ाइन, हाइट, सब चीज़ों के लिए। तो इसकी क्लोज़अप लुक देखिए बिल्कुल, ये इसकी क्लोज़अप लुक है, इसकी फिनिशिंग देखें, स्टिकर देखें, क्वालिटी काफ़ी अच्छी है स्टिकर की। इस तरीके से आप भी जो है ना स्टिकर को बनवाएं। साइड की एजेस को देखें, टॉप वाली सरफेस को देखें, सारी चीज़ें जो हैं परफेक्ट थी। कस्टमर को बहुत ज़्यादा पसंद आया ये केक, काफ़ी अप्रिसिएशन मिली और नंबर जो है फिर आगे फ्रेंड्स फैमिलीज़ में जो है ना मेरे बिल्कुल उन्होंने दे दिए और ऐसे ऑर्डर्स भी जो है ना आपको मिलते हैं। तो इस तरीके से मैंने दो डिज़ाइन कंप्लीट किया, आप भी ज़रूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। Thank.